Good morning all of you. इस वीडियो में हम बात करेंगे CTET paper 1 का कंप्लीट सिलेबस डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ उन अभ्यर्थियों के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन देंगे जो पहली बार CTET पेपर दे रहे हैं और जो बार बार फेल हो जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ज़्यादा नहीं, दो मिनट की इन्फॉर्मेशन होगी, उसके बाद मैं सीधा सिलेबस पे चलूँगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बता दूँ आपको कि क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं। सबसे पहला इसमें बाल विकास तीस प्रश्न रहेंगे, तीस मार्क्स के। हिंदी आपकी तीस प्रश्न रहेगा, तीस मार्क्स के। और भाषा लैंग्वेज में आपका तीस क्वेश्चन रहेगा, तीस मार्क्स के। इसमें अंग्रेजी, उर्दू, संस्कृत कोई भी आप लिख सकते हैं, ले सकते हैं। गणित में तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के। पर्यावरण का रहेगा तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के। तो ये था आपका टोटल 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स। जो टाइम दिया जाएगा आपको टू आवर थर्टी मिनट का टाइम दिया जाएगा। ये आपका सिलेबस है पेपर वन का CTET 2023 दिसंबर में जो होने वाला है। ठीक है, तो सबसे पहले आपका काम करना है आपको कि आपको ये कंप्लीट सिलेबस डाउनलोड करना है, फिर अपनी तैयारी करनी है। आ, कुछ लोग करते क्या है, जैसे जो लोग बार बार फेल हो जा रहे हैं उनका पहला कारण ये है कि वो सिलेबस को डाउनलोड करके अच्छे से नहीं पढ़ते। पहले उनके सिलेबस को बुक से पढ़िए, इसके बारे में क्या दिया गया है इनको पढ़िए अच्छे से। आप सीधे यूट्यूब पे चले जाते हैं क्वेश्चन करने के लिए। यूट्यूब पर भी पढ़िए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन यूट्यूब पे पहले इनकी थ्योरी को पढ़िए, इसके कॉन्सेप्ट को जानिए जो पहली बार दे रहे हैं। और जिनको पता है, मतलब पढ़ लिया है तो अच्छी बात है, लेकिन जिनको नहीं अच्छे से पता है तो पहले इनके कॉन्सेप्ट को पढ़िए, फिर आप जाइए क्वेश्चन करने के लिए या क्वेश्चन पेपर बनाइए। तो आ, मतलब अगर थोड़ा सा एक एक बार भी अगर आप पढ़ लेते हैं कि अच्छे से, अगर एक बार आप पढ़ लेते हैं अच्छे से, तो नॉर्मली अगर मैं देखूं तो अगर आप बिना मतलब CTET पेपर जा रहे हैं और बिना पढ़े कुछ भी नहीं पढ़े हैं तो कम से कम आप साठ से सत्तर नंबर जरूर ला देंगे, पहले बता दे रहा हूँ। दिक्कत आती है बीस और ती, प्लस तीस नंबर इधर आगे बढ़ाने की, जो पासिंग मार्क्स है O B C S T C के लिए एट्टी टू और जनरल के लिए नाइन्टी। दिक्कत यहाँ आती है, ये नंबर नहीं आ पाता है। ठीक है, लगभग साठ से सत्तर या पचास नंबर तो आप नॉर्मली ला ही लोगे। ठीक है, दिक्कत सबसे ज़्यादा फेल देखते हो ना, दो नंबर, एक नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, दस नंबर सबसे ज़्यादा फेल होते हैं। और यहाँ पे बारह लाख फॉर्म भरे जा रहे हैं तो उसमें पास कितने होते हैं, तीन से चार लाख। तो ये भी याद रखेगा, इसका रिजल्ट कम से कम तीस या पच्चीस, मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, ये अभी देखोगे तो इससे भी कम रहता है। तो इतना हल्के में मत लेना, थोड़ा सा सीरियस होकर पढ़ना, नहीं तो फिर मतलब क्लियर होने वाला नहीं है CTET. ठीक है, थोड़ा सा सिंसियरिटी दिखाओगे तो बिल्कुल आसान है, लेकिन एकदम लापरवाही दिखाओगे तो बिल्कुल टफ हो जाएगा। तो इसके सिलेबस को डाउनलोड करिए अच्छे से, और फिर इसके बारे में मतलब सभी के लिए बता रहा हूँ, जैसे जो अपेयरिंग है और प्लस जो बार बार फेल हो जा रहे हैं।
दोनों लोगों के लिए यही इन्फॉर्मेशन है कि आप अच्छे से इसके सिलेबस को पढ़िए और उसके साथ साथ आप फिर क्वेश्चन बनाइए, ठीक है। बीच बीच में बना लेते हैं क्वेश्चन, वो अलग बात है, अच्छी बात है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि क्वेश्चन बनाना ही नहीं है, मतलब पढ़ते रहिए, सिलेबस को भी पढ़ते रहिए, क्वेश्चन भी बनाते रहिए, इस तरीके से करिए आप। मतलब ऐसा ना हो कि मतलब आप क्वेश्चन ही बनाने के चक्कर में सिलेबस ही भूल जाएं, फिर वहाँ पे कॉन्सेप्ट जब आएगा ना तो CTET देखो इतने छोटे छोटे क्वेश्चन नहीं पूछता, हलवा की एक लाइन का क्वेश्चन दिया आप टिक करके चले आओगे। और एग्जाम के रात में पहले अच्छे से सो के जाना है वहाँ पे। अगर आपका माइंड अच्छा नहीं है, माइंड अच्छे से स्ट्रेस में है, मतलब अगर माइंड स्ट्रेस में है तो आप क्वेश्चन इतना ज़्यादा लेंदी क्वेश्चन रहता है, आप उस क्वेश्चन का आंसर ढूंढने में हालत ख़राब हो जाएगी। तो आपको अच्छे से सो के जाना है, माइंड फ्रेश होना चाहिए। एग्जाम के एक दो दिन पहले से आदत बना लीजिए सही टाइम पे सोने की। मान लीजिए लेट नाइट सोते हैं आप, आजकल क्या बारह बजे सो रहे हैं, ग्यारह बजे सो रहे हैं, तो लगभग दस बजे तक एग्जाम वाले दो तीन दिन पहले से आदत बना लीजिए, सो जाइए। चार बजे, पाँच बजे या छः बजे, छः बजे उस दिन अच्छे से नींद लेके जाइए। जितना माइंड फ्रेश रहेगा उतना अच्छे से आप इस CTET में जवाब दे सकते हैं। तो बस इतना ही इन्फॉर्मेशन थी। अब आइए फटाफट डिस्कस करते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ी होने वाली है, ठीक है। आ, इसके लिए सॉरी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लेंदी होने वाला है, थोड़ा सा मतलब मैनेज करिएगा। यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट है आपके बाल विकास तीस प्रश्न रहेंगे। और एक चीज़ है जो बाल विकास का कंटेंट है, यानी बाल विकास से जो क्वेश्चन रहेंगे वो पंद्रह नंबर के रहेंगे, और उसके साथ पैडागॉजी के जो क्वेश्चन आएंगे वो पंद्रह के आएंगे। तो पंद्रह प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा, तीस। सभी पैटर्न यही है, बता रहे हैं, पांच सब्जेक्ट है ना, तो पंद्रह पंद्रह नंबर सभी में पैडागॉजी आएगी। तो फिफ्टीन इंटू फाइव कर दो, सेवेंटी फाइव, ये पैडागॉजी आ गई। और उसके बाद जो बचा आपका वन फिफ्टी में से माइनस कर लीजिएगा, वो आपका सब्जेक्ट हो जाएगा, मतलब सब्जेक्ट जो भी रहेगा उससे क्वेश्चन रहेंगे। तो पैडागॉजी अगर अच्छा कर लेते हैं तो पचहत्तर नंबर यहीं से, सब्जेक्ट में थोड़ा बहुत ला लेंगे, पास हो गए, है, जा है कुछ नहीं ज़्यादा, बस आपका पैडागॉजी पैडागॉजी तो ऐसे करना है ना, जैसे एक क्वेश्चन कर रहे हैं ना तो ऐसा करिए उसको कि वो चार पांचों सब्जेक्ट के लिए लाभकारी होता है। आप जिस तरीके से आंसर उसको डिसाइड करोगे वो सभी सब्जेक्ट में वही तरीके से डिसाइड करना है। पैडागॉजी यही बोलती है, ठीक है। तो यहाँ पे सिलेबस देखते हैं, मैं ज़्यादा ही लेक्चर दे रहा हूँ, थोड़ा सा आगे चलते हैं सिलेबस पे, जो जिस काम के लिए हम आए हैं। विकास की अवधारणा और सीखने के साथ इसका संबंध पहला है, बच्चों के विकास के सिद्धांत, आनुवंशिकता और पर्यावरण, यहाँ से यहाँ से तो क्वेश्चन दो मार्क्स का फिक्स कर लीजिए। समाजीकरण एक क्वेश्चन एक नंबर का यहाँ से, ये तो पूछिए मत, इससे तीन से चार क्वेश्चन आने के चांस हैं, जीन पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की, इन सबसे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट हैं जो कि सिलेबस में बहुत थोड़ा सा तेज़ी से चलते हैं क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी होने वाली है, आप देखना नहीं पसंद करेंगे मुझे पता है। बहुआयामी खुफिया, यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग लग रहा है, गलत हो गया है। भाषा और विचार, एक मानसिक निर्माण के रूप में लिंग लिंग भूमिकाएं, लिंग पूर्वाग्रह और शैक्षिक अभ्यास। देखिए ये थोड़ा सा टाइपिंग में अगर कहीं कहीं कुछ पॉइंट छूट गए हो तो आप इंग्लिश वाले सिलेबस से मैच कर लेना।
देखिए मैं आ, हो सकता है मतलब इसे टेलीग्राम का लिंक बनाऊं और ये पीडीएफ भी डाल दूं वहाँ पे। आप अगर आपको चाहिए तो कमेंट जरूर करिएगा, तो मैं टेलीग्राम बना के आ, उस टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना जो मतलब जो डाउनलोड करना चाहते हैं हिंदी में। शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत अंतर, भाषा, जाति, लिंग, ये लिंग से तो एक क्वेश्चन फिक्स रहता है। समुदाय, धर्म, विविधता, ठीक है, सीखने के आकलन और सीखने के आकलन में बीच अंतर, स्कूल आधारित मूल्यांकन, सतत और व्यापक मूल्यांकन। यहाँ से यहाँ से दो नंबर तीन नंबर फिक्स है, बता रहा हूँ। सतत और व्यापक मूल्यांकन, ये ऐसा टॉपिक है ना जिसको अच्छे से पढ़ के जाए फिक्स है, यहीं से क्वेश्चन आए आएगा, आराम से कर सकते हो आप, फालतू की टेंशन लेते हो। आइए देखते हैं यहाँ पे शिक्षार्थियों की तैयारी के स्तर का आकलन करने के लिए उपयुक्त प्रश्न तैयार करना, कक्षा में सीखने और आलोचनात्मक सोच को बढ़ाने और शिक्षार्थियों की उपलब्धता का आकलन करने के लिए। फिर यहाँ पे समावेशी शिक्षा के पाँच नंबर के क्वेश्चन आते हैं। समावेशी शिक्षा, समावेशी शिक्षा क्या होता है मैं यहीं आपका क्लियर कर दे रहा हूँ, आप यहीं से एक नंबर तैयार कर लीजिए। समावेशी शिक्षा यह होती है कि इस इस, इस मतलब समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जितने भी बालक हैं, चाहे वो किसी प्रॉब्लम में हो, जैसे कि कम देखते हो, कम सुनते हो, या किसी भी टाइप की डिसेबिलिटी है, और प्लस अच्छा बालक मतलब जैसे किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं है, उन सभी बालकों को एक साथ पढ़ाने के लिए समावेशी शिक्षा बोलती है। अगर ये कॉन्सेप्ट आपके माइंड में है तो आप बेहतर ऑप्शन चूज़ कर पाएंगे इसके पाँच नंबर के क्वेश्चन में। क्लियर है? तो यहाँ पे वंचित व वंचित और वंचित सहित पृष्ठभूमि के विद्यार्थियों को संबोधित करना, सीखने की कठिनाइयों, हानि आदि वाले बच्चों की जरूरतों को पूरा करना, प्रतिभाशाली रचनात्मक विशेष रूप से विकलांग विद्यार्थियों को संबोधित करना। तो ये सारे पॉइंट हैं आपके यहाँ पे, आप समझ रहे हैं ना। पंद्रह नंबर आपका सब्जेक्ट का मतलब बाल विकास का हो गया, पाँच नंबर हो गया समावेशी शिक्षा, और दस नंबर आपका हो गया, टोटल मिला के तीस नंबर हो गए सीखना और शिक्षा शास्त्र, मतलब टीचिंग वाले मेथड से बच्चे कैसे सोचते सीखते हैं सीखते हैं बच्चे कैसे और इस, क्यों स्कूल के प्रदर्शन में सफलता प्राप्त करने में सफल होते हैं, शिक्षण और सीखने की बुनियादी प्रक्रियाएँ, ये सब आप देख लेना। समस्या समाधान करता, यहाँ से आपका दो नंबर फिक्स है। बच्चों के सीखने की वैकल्पिक अवधारणाएँ, त्रुटियों, प्रक्रियाएं, महत्वपूर्ण कदमों के रूप में अनुभूतियाँ, भावनाएं, प्रेरणा, सीखना, सीखने के योगदान देने वाले कारक, व्यक्तिगत और पर्यावरण, व्यक्तिगत कारक, इससे एक क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट हैं। फिर इसके बाद लैंग्वेज पे आ जाते हैं, भाषा। भाषा में देखिए यहाँ पे सबसे पहला भाषा जैसे आप कोई भी ले सकते हैं, भाषा में फिर बता दे रहा हूँ मैं, पंद्रह आपका जैसे हिंदी है तो पंद्रह हिंदी और पंद्रह पैडागॉजी उसकी आएगी, संस्कृत है तो पंद्रह संस्कृत के सब्जेक्ट और पंद्रह पैडागॉजी, तो तीस नंबर इस तरीके से रहेगा। तो भाषा विकास और शिक्षण साथ भाषा समझ में आपके देखिए पंद्रह का आ गया, तो यहाँ पे अब पंद्रह नंबर का इसमें क्या आता है, पैडागॉजी सॉरी वो देता है, पहले पैराग्राफ देता है, दो पैराग्राफ देगा और एक में आठ क्वेश्चन रहेंगे और एक में सात क्वेश्चन रहेंगे, तो इसमें पंद्रह नंबर। कभी कभी क्या होता है एक गद्य का दे देता है और एक पद्य का दे देता है, ठीक है, चाहे इंग्लिश हो, संस्कृत हो या हिंदी हो, सभी में।
फिर यहाँ पे भाषा भाषा विकास के शिक्षण शास्त्र यानी पेडागॉजी में सीखना और अधिग्रहण, भाषा शिक्षण के, ये पॉइंट बहुत अच्छे से पढ़िएगा। ये सब पॉइंट ना पांचों सब्जेक्ट के लिए, अगर आप एक बार पढ़ेंगे तो पांचों सब्जेक्ट का आपका तैयार हो जाएगा, ठीक है। मैथ्स में थोड़ा अलग पेडागॉजी आती है, उसको थोड़ा सा आप ध्यान लेना, ठीक। सुनने और बोलने की भूमिका, भाषा कार्य और इस बच्चे इसे एक उपकरण उपकरण के रूप में कैसे उपयोग करते हैं, मौखिक और लिखित रूप में विचारों को संप्रेरित करने के लिए भाषा सीखने के कारण की भूमिका पर एक महत्वपूर्ण परिक्षेप। यहाँ पे और आगे देख सकते हैं, थोड़ा और तेज़ी से चलता हूँ। विविध कक्षा में भाषा सिखाने की चुनौतियाँ, भाषा की कठिनाइयाँ, त्रुटियाँ और विकार, यहाँ से आपका एक दो नंबर का रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। भाषा कौशल, भाषा की समझ, प्रवीणता, मूल्यांकन, ओहो वेरी इंपॉर्टेंट। बोलना, सुनना, पढ़ना, कभी कभी इसी का ऑर्डर पूछ लेता है, यहाँ से एक नंबर फिक्स मानिए। शिक्षण अधिगम सामग्री, पाठ्यपुस्तक, बहुमीडिया सामग्री, कक्षा में बहुभाषी संसाधन, उपचारात्मक शिक्षण, यहाँ से आपका दो नंबर फिक्स है, ठीक है। उपचारात्मक शिक्षण से क्वेश्चन आता है। फिर इसके बाद भाषा फर्स्ट हो गया, भाषा सेकंड में जैसे आप संस्कृत, जैसे भाषा फर्स्ट हिंदी ले लिया तो आप भाषा फर्स्ट संस्कृत ले रहे हैं या इंग्लिश ले रहे हैं, तो इसमें भी क्या रहेगा, पहले पंद्रह नंबर का पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उससे पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे। फिर भाषा देखिए फिर वही आ गया, सीखना भाषा शिक्षण के, वही सेम सेम पॉइंट है, यहाँ पे मैं, मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, ठीक है। जो अब पहले वाले भाषा में था वही इसमें भी देखिए, उपचारात्मक शिक्षण, भाषा कौशल, भाषा की समझ, प्रवीणता, सेम पॉइंट है, तो मैं आगे चलता हूँ, क्लियर है, आप देख लेना। फिर इसके बाद गणित का यहाँ पे आ रहा है इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये सबसे ज़्यादा टाइम खाता है और सबको परेशान भी ज़्यादा करता है, जिनको आती है तो उनके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत ही लेंदी पूछता है कभी कभी CTET, वहाँ पे परेशानी आती है, ठीक है। गणित पाठ्यक्रम में देखेंगे सामग्री, ज्यामिति, आकार और स्थानीय समझ, हमारे आसपास पड़ोस, नंबर जोड़ना, जोड़ घटाना, गुणा, विभाजन यानी भाग, माप, वजन, समय, ये सारे पॉइंट दिए गए हैं। मतलब जो पीआरटी के लेवल के सिलेबस होता है, मतलब थोड़ा सा लेवल अच्छा आता है, हल्के में मत ले लेना। पैसे, पैटर्न, डेटा संचारण, आयतन, समय, ये सारी है, ठीक है। तो पंद्रह नंबर का था आपका सॉल्व करने के लिए, लगभग इसमें पंद्रह नंबर आएगा और पंद्रह नंबर का क्या आ जाता है, पेडालॉजी आती है, पेडालॉजी में ये रहा, ठीक। तो यहाँ पे गणित, तार्किक सोच की प्रवृत्ति, बच्चों की सोच और तर्क, पैटर्न और अर्थ सीखने की रणनीतियों को समझना, पाठचर्या के गणित का स्थान, गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, औपचारिक और अनौपचारिक तरीकों से मूल्यांकन, शिक्षण समस्याएं, त्रुटि, नैदानिक। दो नंबर यहाँ से, एक नंबर यहाँ से ले सकते हो। ये सब चीज़ें, मतलब ये सब टॉपिक अच्छे से कर लीजिए ना, एकदम आसान है, आप आसानी से सारे क्वेश्चन करके आ जाओगे। नाइन्टी प्लस क्या हंड्रेड प्लस आराम से कर लोगे, एकदम कमज़ोर बच्चा है तब भी। पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम, पर्यावरण में परिवार और मित्र, रिश्ते, कार्य, खेल, जानवर, पौधे, द्वितीय खाना, आश्रय, पानी, वी यात्रा, चीज़ें, ये सब एनसीईआरटी अगर जो अच्छे से कर लेगा, एनसीईआरटी से ही इसका क्वेश्चन आता है, ईवीएस का तो एनसीईआरटी से ही भरा रहता है, ठीक है।
फिर इसमें भी शैक्षिक मुद्दे दिए गए हैं, ईवीएस के अवधारणा, दायरा, ईवीएस, ये मतलब पेडागॉजी वाला पार्ट सारा हो गया, आप यहाँ पे देख लेना, ठीक। तो ये पूरा पेडागॉजी का पार्ट हो गया। एक बार फिर से बता रहा हूँ, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो कमेंट ज़रूर करिएगा, मैं एक टेलीग्राम लिंक दे दूँगा जिससे आप जाके डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो ये था पूरा पेपर 1 का। पेपर 2 का जो लिंक है, मैं इससे पहले मैंने पेपर 2 का बना रखा है, याद रखिएगा बिहार शिक्षक भर्ती के लिए इसी पेपर से, पेपर 2 से ही क्वालिफाई होंगे, ठीक है। तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने, जो इसके बारे में, इसके सिलेबस के बारे में बताया। तो यहाँ तक था पूरा पेपर 1 का सिलेबस। और कुछ इन्फॉर्मेशन और है मैं बता दूं, आप किस तरीके से पढ़ना चाहोगे, मतलब थोड़ा सा यहाँ पे एक मिनट का बता रहा हूँ, उस पढ़ने के एक दो बार मतलब मैंने वीडियो बनाई है, लेकिन एक बार और मैं सोच रहा हूँ कि किस तरीके से आप तैयारी करें जो बार बार प्रॉब्लम में आ रहे हैं या फेल हो जा रहे हैं, उनके लिए बताऊँगा, ठीक है। तो ये रहा आपका पैटर्न, फिर से दिखा दे रहा हूँ, यही आपके 150 क्वेश्चन रहेंगे, 150 मार्क्स के रहेंगे, टाइम आपका 2 आवर 30 मिनट। तो यहाँ पे मैं दिखा दूँ, जैसे आप क्या करेंगे कि जैसे आपको प्लानिंग करनी है ना, तो आपके यहाँ पे आप 3 सब्जेक्ट अपना स्ट्रांग रखिए, मैं बता रहा हूँ 3 सब्जेक्ट अगर आप 25 25 से मतलब 22 से 25 के आसपास रखिए, अगर 22 25 आ रहे हैं 3 सब्जेक्टों में, जैसे 22 इसमें आ गए, 22 इसमें आ गए, 22 इसमें, या एक दो नंबर आगे पीछे भी मान सकते हैं, 23 हो गया इसमें, इसमें 20 ही रह गया, तो आप देखिए तुरंत पास हो जाएंगे। देखो 20 40 60, 60 नंबर यहाँ से हो गए। फिर उसके बाद 2 सब्जेक्ट में अगर फिर थोड़ा बहुत और इंक्रीज़ कर दिए 30 नंबर तक, 15 15 नंबर ला लिए, इसमें 15 इसमें 15, देखिए आराम से पास हो गए। तो मैं आपको दिखाता भी हूँ, मैंने इसी तरीके से, मैं तो दो ही सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस किया था, आपको मैं 3 इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी बिहार शिक्षक भर्ती होने वाली है, सेकंड पेपर के लिए बता रहा हूँ। फर्स्ट के लिए तो आप अपना देख लीजिए, पास करना है ये पर करना ही है, तो प्लानिंग अपना स्ट्रांग बनाइए। 3 सब्जेक्ट अगर करके जाएंगे तो 100% होने का चांस है, दो में थोड़ा रिस्क रहेगा, नहीं कर पाए तब समस्या होगी। देखिए मैंने क्या किया था, एक पहले का दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए मैंने दो सब्जेक्ट में, मेरे बाल विकास और शिक्षण शास्त्र में कितने हैं 26 नंबर, हिंदी में कितने हैं 25, कितने नंबर हो गए 26 और 25, 11, 51 नंबर यही दो सब्जेक्ट से हो गए। और मैं इसलिए 3 बोल रहा हूँ, अगर आप तीसरा 20 नंबर भी ला देते हैं तो कितने हो गए, एक पास होने के पास चले गए हैं तुरंत ही। मतलब मैंने दो सब्जेक्ट ही स्ट्रांग बनाया था, मतलब बाल विकास मेरा अच्छा है तो मेरे लगभग इसमें तो मुझे लग रहा था मेरे 30 आ जाएंगे, लेकिन 4 गलत हो गए थे। इसमें 26 मार्क्स हैं, इसमें 25 हैं, फिर इसके बाद 12 16 14 मिला के पूरा 93 हो गए हैं। फिर इसके बाद पेपर 2 में भी यही हाल है, देखिए चाइल्ड पेडागॉजी में मतलब बाल विकास में कितने लाए हैं 24 आए हैं। फिर उसके बाद फिर यहाँ पे आ, हिंदी में देखिए, हिंदी में कितनी है, चौबीस है। तो देखिए सबसे ज़्यादा नंबर दो में हो गए। उसके बाद आपका मैथ्स पेपर टू में आपका एस एस टी रहेगा या फिर मैथ साइंस रहेगा, तो इसमें मेरे सत्ताईस है। तो ओवरऑल मतलब इसमें थोड़ा सा कम ही आया है। उसके बाद एक पेपर और दिखा देता हूँ मैं यहाँ पे। देखिए इसमें इसमें भी मैंने दो सब्जेक्ट पे ज़्यादा, मतलब दो सब्जेक्ट अपना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। देखो यहाँ पे बाल विकास में बाईस, हिंदी में बाईस और सब में नॉर्मल पंद्रह सोलह पंद्रह। फिर इसके बाद यहाँ सेकेंड पेपर में देखिए बाल विकास में चौदह और फिर इसके बाद संस्कृत में तेईस, दो सब्जेक्ट में स्ट्रांग हो गया। उसके बाद ये तो नॉर्मल रहता है मैथ साइंस। फिर उसके बाद पंद्रह नंबर आए, ओवरऑल नाइन्टी एट हो गए। तो आप अगर इस तरीके से प्लानिंग बनाओगे ना, कम से कम तीन सब्जेक्ट इतना स्ट्रांग बनाइए कि ट्वेंटी प्लस स्कोर कर सको। और ये सब एक्सपेरिमेंट कहाँ करना है आपको, प्रैक्टिस सेट में, पेपर में नहीं। पेपर में तो अपना मतलब पहले घर पे खूब अच्छे से प्रैक्टिस करिए, कम से कम दस पंद्रह पेपर बनाइए, उसके बाद देखिए क्या क्या चल रहा है, मतलब मेरा स्कोर कहाँ से कैसे कैरी कर रहा है। फिर पेपर में ही अप्लाई करना है, मतलब मेरा कहने का मतलब पहले आपको इन सब में अप्लाई करना है इस तरीके से, मतलब दो सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस करके, और भी सब्जेक्ट जिसके पांचों सब्जेक्ट हो जाते हैं बहुत अच्छी बात है। चार में आप मतलब आप 140-50 ला लीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी बात है, जो टॉपर हैं वही करते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे नॉर्मल लोगों की बात कर रहा हूँ जो पास होने के लाले पड़ रहे हैं, मतलब दिक्कत हो जाती है, पास भी नहीं हो पाते हैं, 82 और 90 भी नहीं आ पाते, तो उनके लिए ये है कि थोड़ा सा प्लानिंग से साथ तैयारी करेंगे। तीन सब्जेक्ट अपना स्ट्रॉन्ग करके जाइए, उसके बाद नॉर्मली पढ़ के रखिए। ऐसा नहीं पढ़ना नहीं है, दो सब्जेक्ट पढ़ना है तभी तो पंद्रह सोलह या अठारह नंबर उसमें भी ला पाएंगे, नहीं तो फेल हो जाएंगे। फिर पढ़ना पाँचों है, लेकिन दो तीन सब्जेक्ट अपना स्ट्रॉन्ग बना के रखिए, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और बिहार शिक्षक भर्ती के लिए जो भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको लेनी है, paper previous year paper solution, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है मैंने। और deled के अगर किसी अभ्यर्थी को फोर्थ सेमेस्टर की मैथ्स पढ़नी है जिनका वीक है, तो उसके लिए अलग से चैनल का लिंक दिया है, आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा उसको, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो, पसंद आया तो लाइक करिएगा। काफ़ी मेहनत लगती है ऐसी वीडियो बनाने में, टाइप करिए फिर उस पर काम करिए और फिर वीडियो बना के देना। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। Thank you for watching, have a nice day.